नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, नॉर्मली आजकल के जो घर हो रहे हैं वो फ्रेम्ड स्ट्रक्चर हो रहे हैं, मतलब कि घर का सारा का सारा लोड जो है वो कॉलम और बीम पे ही टिका हुआ रहता है। इस केस में दोस्तों कॉलम और बीम को बनाने का जो नियम बनाया गया दोस्तों, सही तरीके से किस तरह से कॉलम की ढलाई होनी चाहिए, बीम किस तरह से ढलवाना होना चाहिए, उनके अंदर जो रेनफोर्समेंट है, जो लोहे का sariya दिया गया है दोस्तों, वो किस तरह से बांधा जाना चाहिए, यहाँ तक के दोस्तों नियम है। और कुछ लोग क्या करते हैं कि इन सब नियम को नज़रअंदाज करते हैं, या फिर आ, मकान मालिक की तो कोई गलती नहीं होती है, जो मिस्त्री या ठेकेदार होते हैं वो सही से काम नहीं करते हैं और मिस्त्री को बहुत ज़्यादा डीप नॉलेज इन सब के बारे में नहीं होती है। और इस केस में जब उनको पता चलता है, जब क्रैक्स वगैरह आने लगते हैं, तब तक दोस्तों बहुत ज़्यादा देर हो गई रहती है। चलिए आप जैसे कि देख रहे हैं ये छः रॉड वाला आपको मैं दिखा रहा हूँ कि एक कॉलम बनाया जा रहा है। और कॉलम बनाने के कुछ नियम है दोस्तों, ख़ास तौर पर जो लैपिंग है उसको कहाँ दिया जाना चाहिए, किस तरीके का दिया जाना चाहिए। यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पे एक बीम नीचे आया हुआ है, ठीक है। और मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों, नॉर्मली एक घर का मैं एक थंब रूल दे देता हूँ ताकि आपसे गलती हो ही ना। जनरली एक घर का दोस्तों हाइट होता है वो हम दस साढ़े दस फीट रखते हैं, ठीक है। तो आपको लैपिंग कहाँ पे देना है, लैपिंग बिल्कुल बीच में देना है दोस्तों। बीच में अब देने का मतलब क्या है कि नीचे से दोस्तों आपको कम से कम एल बाई फोर छोड़ना है, मतलब कि एल बाई फोर अगर दस फीट का करते हैं तो वो आ जाता है अढ़ाई फीट, ठीक है। तो नीचे का जो बीम होगा, प्लिंथ बीम होगा, उससे अढ़ाई फीट छोड़ने के बाद में ऊपर में लैपिंग देना है। और जो एक लैपिंग खत्म हो जाता है दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे छः sariya है, ठीक है। तो सभी sariya में दोस्तों एक जगह लैपिंग नहीं दे देना है, तीन sariya में एक जगह देना है। और जहां पे इसका लैपिंग एंड हो दोस्तों, वहीं पे तीन और sariya में लैपिंग आपको प्रोवाइड करना है। अब लैपिंग लेंथ को लेकर के भी कंफ्यूजन रहता है कि आखिरकार एक sariya को दूसरे sariya से अगर जोड़ते हैं दोस्तों तो एक दूसरे पे कितना उसको चढ़ाना चाहिए। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये देखिए ऊपर में भी गलती किया गया है, ऊपर में भी जो छः sariya है दोस्तों सभी को एक ही साइज में लगभग लगभग काटा गया है। तो वहाँ भी लैपिंग दोस्तों नीचे तो इन्होंने लैपिंग छः sariya में एक ही जगह दे दिया, यहाँ तो कमज़ोर इन्होंने अपने कॉलम को किया ही है, साथ ही साथ ऊपर में भी दोस्तों इनको जो लैपिंग देना होगा तो वहाँ भी गलती होना निश्चित है, वरना sariya को काटते हैं तो अलग बात है। तो दोस्तों लैपिंग लेंथ की अगर बात कर ली जाए तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि वो होता है फिफ्टी डी होता है दोस्तों कॉलम के लिए, बीम के लिए होता है फिफ्टी सिक्सटी। तो फिलहाल मैं आपको कॉलम के लिए बात कर रहा हूँ, तो आप देख सकते हैं मात्र यहाँ पे 18 इंच का लैपिंग दिया हुआ है 16 एम एम के sariya में, जबकि 16 एम एम का sariya में दोस्तों कम से कम 31 इंच से 32 इंच लैपिंग होना चाहिए दोस्तों, मतलब एक sariya दूसरे sariya के ऊपर दोस्तों ओवरलैप किया हुआ होना चाहिए। और उसके बाद में दोस्तों लास्ट में क्या होना चाहिए कि जॉगल भी मारना चाहिए ताकि जो नया sariya है वो पुराने sariya का जगह ले पाए। तो इन सब चीज़ का ध्यान देंगे तभी आपका कॉलम मजबूत।